नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajol narayan. बहुत स्वागत है आपका जन की बात में। मेरे साथ हैं harish aswal.
नमस्कार।
देखिए, कोरोना काल चल रहा है और कोरोना काल में दिल्ली सरकार हर रोज कोई ना कोई रोना रो रही है, कभी वैक्सीन को लेकर, कभी ऑक्सीजन को लेकर। तो अब हद कर दी है दिल्ली सरकार ने। अब दिल्ली सरकार ये कह रही है कि जो वैक्सीन का फॉर्मूला है वो सार्वजनिक होना चाहिए ताकि और कंपनी भी इसको बना सके। क्या ये मुमकिन है? क्या ये सही है? ऐसे तमाम सवाल हैं जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। हालांकि दिल्ली सरकार पहली बार कटघरे में नहीं आई है, इससे पहले भी दिल्ली सरकार पर तमाम सवाल उठे हैं और दिल्ली सरकार हर सवाल का जवाब देने में असमर्थ नजर आई है। चाहे 2020 की हिंसा हो जो दिल्ली मौजपुर जैसे इलाकों में हुई थी, या फिर 2020 में आया कोरोना हो, या फिर 2021 में मैं हूं ना कहकर पल्ला झाड़ना हो, ये तमाम चीजें जो हैं दिल्ली सरकार को बार-बार कटघरे में खड़ा कर रही है और साथ ही साथ हाईकोर्ट से फटकार दिल्ली सरकार को लगातार लग रही है। हरीश जी, जैसा कि लगातार, अ, दिल्ली सरकार कर रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक, मैं कहूं कि एक बयार सी आ गई है, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, रोज कुछ ना कुछ टॉपिक होता है दिल्ली सरकार के पास। आज जो टॉपिक है जो सबसे ज्यादा ट्रेंड कर रहा है वो ये है कि जो फॉर्मूला है वैक्सीन का वो सार्वजनिक होना चाहिए। क्या ये सही है?
इनके हिसाब से तो सही है। इनका आप कहती है कि सार्वजनिक होना चाहिए, कल ये बोलेंगे कि बम बनाने का समा, बम बनाने की जो प्रक्रिया है, जो उसका प्रोसेस है, वो भी सार्वजनिक करो, पाकिस्तान वाले बड़े परेशान कर रहे हैं, तो इनको तो सारे फॉर्मूले इनके पास दे देने चाहिए। अब तो हम कंफ्यूज हैं कि ये किस दिन अच्छा करते हैं तो हम अच्छा बोलें, नेक्स्ट दिन, नेक्स्ट डे जो ये होता है इनका, नेक्स्ट डे कुछ नया बयान ले आता है तो हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि इनकी तारीफ करें या इनके, इनकी कटाक्ष करें, इनकी बातों को पकड़ें। अब तो हम खुद कंफ्यूज हो गए हैं इनके, इनको लेके। रोज़ ये एक नया बम फोड़ते हैं, रोज़ एक कोरोना के नाम पे एक बम नया फोड़ते हैं, नई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, रोज़ इनके पास एक नया हथियार होता है। I don't know ये लोग नया हथियार लाते कहाँ से हैं, ये रात भर क्या सोचते हैं कि कैसे हम गुमराह करें लोगों को। ये, ये मतलब जब एक समाज में जब होता है ना, एक पहले सभी लोग कहते थे कि पढ़े लिखे लोग राजनीति में आए तो राजनीति का उद्धार होगा, है तो सबने सोचा भाई दिल्ली की सरकार में बड़े पढ़े लिखे लोग आए हैं, है ना, I R S रहे हैं, इन्होंने सब देखा है, हमला झमला सब देखा है, तो इनसे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये कुछ अच्छा करेंगे। और पहले जब राजनीति में कुछ, कुछ लोग ऐसे होते थे जो कम पढ़े लिखे होते थे, तो सबका ये कहना था कि यार जब तुम प-, कम पढ़े लिखे लोगों को ऐसी पोजीशन में बैठाओगे तो निर्णय कुछ इसी तरह के आएंगे, एक जवाब भी इस तरह के आएंगे। तो अब इनसे क्या सोचें और क्या इनके, इनसे क्या एक्सपेक्ट करें कि ये इस तरह की बातें करते हैं कि बत-, म-, मतलब फार्मूला बता दीजिए आप तो सारी कंपनियां बनाएंगी। मतलब आपका दिमाग चलता किस तरफ है? फार्मूला बताने पे चलता है या कोरोना कम करने पे चलता है या ऑक्सीजन लाने पे चलता है या आप वेंटिलेटर की तरफ बात करते हैं? आपको शायद आंकड़े पता नहीं है। केजरीवाल साहब, मैं आपसे पूछता हूं, आप अपने, अपने जरा अपने पे ज-, जब एक उंगली आप केंद्र की तरफ उठाते हैं तो तीन उंगलियां अपनी तरफ भी देखा करें। आपने 11 अस्पताल के जो शिलान्यास हो रखा था कांग्रेस गवर्नमेंट के टाइम पे, आपने उन अस्पतालों को क्या किया? कुछ किया है?
उनका शिलान्यास हुआ। अगर वो अस्पताल बन जाते, जितना पैसा आप वेस्ट करते हो ना अपने प्रचार में, मास्क लगाओ, जो आज की डेट में सबको पता है कि मास्क लगाना ज़रूरी है, उसमें भी आप 10-15 करोड़ रुपए खर्च करते हो डेली। अगर इतना पैसा आप दिल्ली के उसके दिल्ली के अस्पताल बनाने पे लगाते तो शायद इतनी जाने ना जाती। आप ये जो रोज़ लोगों को कंफ्यूज करते हो ना कि इसका फॉर्मूला बताओ, जैसे लोगों के घर में बनना हो ये, है ना, लोगों के घर में अगर फॉर्मूला पता लग जाएगा तो लोगों के घर में बनने लगेगी। अरे भैया, ये काम जिनका है उनको करने दो, आप अपना काम तो असलियत में करो। आपको अपना काम करना नहीं है, लोगों को रोज़ कंफ्यूज करना है।
लोगों को रोज कंफ्यूज कर रहे हैं और ये आज से नहीं है, 2020 से ही हो रहा है। हालांकि जब से दिल्ली में केजरीवाल की सरकार बनी है तब से ही कंफ्यूजन जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। लेकिन 2020 की बात इसलिए लगातार हो रही है क्योंकि 2020 में कोरोना ने अपने कदम जो हैं, मैं इसलिए इस्तेमाल करूँ क्योंकि 2020 में ही कोरोना आया था और धीरे-धीरे अपने पैर पसार लिए थे। देखिए, अगर लगातार हरीश जी कह रहे हैं कि एक ये बोल देंगे कि बम का फॉर्मूला भी आप बताएं, तो मैं अगर ये कहूं कि आपके नेता कहीं ऐसे नहीं है,
बिल्कुल, मैं एक आपकी बात काटूंगा। इनके एक, इनके आप, आपके एक नेता ताहिर, ताहिर हुसैन खान, जिनके घर से पेट्रोल बम मिले थे, तो उसका फॉर्मूला भी शायद इन लोगों ने कहीं से मांगा होगा, तो आप वो बता दीजिए फॉर्मूला किसने आपको दिया था इस तरह के बम बनाने का? आपकी, आपका पार्टी का आदमी था ना, वो, वो सार्वजनिक होना चाहिए कि कैसे बनाया, क्यों।
वो सार्वजनिक जरूर होना चाहिए।
अब पाकिस्तान वाले अगर कुछ कर देते हैं तो वो बम बनाने का फॉर्मूला आप घरों घरों में मांगोगे कि साहब खतरा है बगल वाले देश से, तो सबके घरों में फॉर्मूला पता होना चाहिए ताकि वो अपनी रक्षा कर सकें। इसी तरह के फॉर्मूला मांगा करो और अपने आप बनाया करो। आप कभी आपके घर, आपके इनके यहाँ से सिलेंडर मिल जाते हैं तो तब आपके बयान नहीं आते, तब आप नहीं बोलते कि इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। कभी आप पेट्रोल पंप मिलते हैं तब आपका लेना देना नहीं है। ये हो क्या रहा है आपकी पार्टी में? आप रोज़ क्यों कंफ्यूज कर रहे हो लोगों को भाई?
आपके विधायक खुद कंफ्यूज हैं, आपके विधायक खुद वीडियो जारी करके कह रहे हैं कि उन्हें विधायक होने पर शर्म आ रही है। आप सोचिए, आप इस पर ध्यान दीजिए कि आपकी सरकार किस तरह से काम कर रही है। 2020 में कोरोना काल में आपने हाथ खड़े कर दिए, 2021 में जब कोरोना आया तो आप ये कहते हैं कि हम लॉकडाउन लगाने जा रहे हैं, लेकिन छोटा सा लॉकडाउन है, आप कहीं मत जाइएगा। जो असहाय हैं, जो श्रमिक हैं, जो मजदूर हैं, जो दूर दराज से आए हुए दिल्ली में रहते हैं, आज मैं कहूं तो इतने दिन हो गए हैं और ये लॉकडाउन अभी खत्म नहीं हुआ है। अगर केजरीवाल सरकार पर मजदूर भरोसा करते, कहां से खाते, क्या पहनते, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। हरीश
नहीं, सवाल है, ठीक है, वहाँ पर वो उन, उनको भी नहीं पता कि किस तरह से स्थिति जाएंगी, क्या स्थिति होने वाली है। उन्होंने उस टाइम पे, ताकि लोग कंफ्यूज ना हो इस चीज़ को लेकर, उन्होंने थोड़ा कहा है कि अब रुको, मैं हूँ ना, है ना, अब मैं करूँगा। खैर किया भी उन्होंने, पर करते हो दूसरे दिन उसको ख़राब कर देते हो सब। अब इस तरह की बयानबाजी करके सब खराब कर देते हो। आप एक अच्छा काम करते हो, निन्यानवे आप ख़राब कर देते हो अपने। मतलब आप किस तरह की राजनीति कर रहे हो मुझे ये समझ नहीं आ रहा। आप एक भोली सी सूरत बना के रोज़ एक सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो। भाई साहब मुख्यमंत्री जी, आपसे निवेदन, प्लीज़ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला बम बंद कीजिए, आप लोगों को कंफ्यूज ना कीजिए। लोग रोज़ डरते हैं आपके इन बयानबाजी से। रोज़ सुबह आप आके बोलते हो कि साहब आज नया ये है, कितने कितने मुख्यमंत्री रोज टीवी पे आते हैं इस तरह से, सब काम कर रहे हैं। आप ही को बहुत बड़ी तकलीफ है। आपके पास दो करोड़ की जनसंख्या है और यहाँ तेईस करोड़ की जनसंख्या वाले जो यूपी में बैठे हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, वो अपनी स्थिति सुधारने में लगे। आपको दो करोड़ में जनसंख्या आपसे संभलती नहीं है, आप दूसरों पर ठीकरा फोड़ते रहते हो। आप अपना काम कीजिए, अगर आपसे नहीं होता है तो आप इस्तीफा दीजिए, आप बोलिए कि नहीं हो पा रहा है मुझसे, इस्तीफा आप दोगे नहीं क्योंकि आपको सत्ता का लालच है और अब एलजी के नीचे आप काम नहीं करना चाहते क्योंकि आपको पावर चाहिए, और उसके बाद आप ये खेलते रहो, ये तेरा ये मेरा, ये तेरा ये मेरा।
बिल्कुल, और आपने जिक्र किया कि 22 करोड़ से ज़्यादा की जनसंख्या के जो क्षेत्र हैं उनको बखूबी संभाला जा रहा है। और वाकई आज डब्ल्यू एच ओ ने योगी सरकार के जो सिस्टम है, जो सिस्टमैटिक तरीके से उन्होंने कोरोना पर काम किया, उसकी तारीफ की है। 2020 में भी तारीफ की थी और तारीफ इसलिए क्योंकि यूपी में आंकड़े कम हो गए हैं। हालांकि दिल्ली से भी अच्छी खबर है कि वहां पर आज बीते 24 घंटे में 12,000 से कुछ मामले सामने आए हैं, लेकिन डेथ रेट जो है वो कम नहीं हो रहा है। रिकवरी रेट भी अच्छा है और मामले ज़्यादा बढ़ भी नहीं रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन सवाल ये है कि आप रोजाना क्यों लोगों को कंफ्यूज करते हैं? केंद्र सरकार से कभी आप कहते हैं कि सपोर्ट मिल रहा है, कभी आप धन्यवाद करते हैं, कभी आप लेटर लिखते हैं, कभी आप कहते हैं कि सपोर्ट नहीं कर रही है। आखिर किस तरह से केंद्र सरकार आपको सपोर्ट करे? सवाल यह है कि ऑक्सीजन आपको भरपूर मात्रा में मिल रहा है, अब तो कोई दिक्कत नहीं आ रही है ऑक्सीजन की, तमाम प्लांट्स बनाए जा रहे हैं, ऑक्सीजन बाहर विदेशों से आ रही है दिल्ली के लिए, तमाम राज्यों के लिए, फिर भी आपको दिक्कत हो रही है। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं।
बिल्कुल, इनको इनसे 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 एक सवाल और है, ये अपने जगह जगह पांव पसार रहे हैं। आज उत्तराखंड की तरफ इन्होंने कभी उत्तराखंड की बात करी कि उत्तराखंड में किस तरह से हो रहा है? क्यों आप आप नहीं बोल रहे हो कि हम वहाँ पर पहुँच, हम आ रहे हैं, आप आ रहे हो, खाली हाथ जा रहे हो वहाँ पर, आप वहाँ की बात नहीं करोगे? आप क्या सिर्फ राजनीति करने जा रहे हो वहाँ पर? आपने हमेशा दिल्ली की बात करते हो, आपकी जिम्मेवारी अगर उत्तराखंड में भी है, आप जगह जगह वहाँ पर शपथ ग्रहण समारोह करवा रहे हो अपने कि ये भी हमारी आप पार्टी में आ गए, वो भी हमारी आप पार्टी में आ गए, आपका फर्ज नहीं है उनके प्रति बात करने का? आप क्यों नहीं करते उनके प्रति बात? आप, आपको सिर्फ राजनीति करनी आती है, आपको कुछ पता ही नहीं है। तो आप इस
प्राकृतिक आपदा आती है तो भी वो कहीं ना कोई क, बिल्कुल कुछ नहीं होता है।
कुछ नहीं, कोई ट्वीट, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, आपको सिर्फ राजनीति करनी है बस और कुछ नहीं। आपको, आप दिल्ली में बैठे हो, दिल्ली की बात कर रहे हो, उत्तराखंड में जाते हो तो हम आ रहे हैं, हम आ रहे हैं। अरे तुम क्या ला रहे हो, कोई थैला ला रहे हो क्या हमारे लिए वहाँ पर, कि क्या इन जनता के लिए कुछ ला रहे हो क्या वहाँ पर? आप सिर्फ बातें करने जा रहे हो और लोगों को कंफ्यूज करने वहाँ पर भी जा रहे हो आप।
बिल्कुल, और सिर्फ Arvind Kejriwal ही नहीं, जो डिप्टी सीएम है वो भी लगातार लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। मनीष सिसोदिया जी की मैं बात कर रही हूँ। कभी कहते हैं कि ऑक्सीजन के बाद अब दिल्ली को कोवैक्सीन की कमी से जूझना पड़ रहा है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ये कहते हैं कि भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट से कुल एक दशमलव तीन चार करोड़ वैक्सीन की मांग की गई थी, लेकिन वैक्सीन उन्हें नहीं मिल रही है। देखिए, वैक्सीन उन्हें नहीं मिल रही है, लेकिन सारी जो स्लॉट्स हैं वो पूरे बंद हो चुके हैं, कहीं स्लॉट किसी को नहीं मिल रहा है जुलाई तक। आखिर हो क्या रहा है? दिल्ली के साथ ही क्यों ऐसा हो रहा है? दिल्ली के साथ ही सारी समस्या क्यों आ रही है?
साहब दिल्ली के साथ नहीं हो रहा है मैडम, आप काजोल जी आप सुनिए समझिए इस बात को, दिल्ली के साथ नहीं। क्या होता है ना, नाला, नालायक बच्चे का बस्ता भारी, आपने सुना होगा, जो नालायक होता है ना क्लास में उसका बैग सबसे भारी होता है।
तो वो क्या है, सारी कॉपी किताब सब रख लेता है बैग में। तो यही इनके साथ है, इनका बस्ता भारी इसलिए क्योंकि इनको कुछ आता जाता तो है नहीं, तो ये सारे चीज़ें अपने बैग में रख के रोज़ सरकार के ऊपर ठीकरा फोड़ना है। वैक्सीन नहीं है, अरे जितनी वैक्सीन आपके मिल रही हैं उतनी लगा पा रहे हो क्या आप? आपने पॉली क्लिनिक खोले, इनका यूज़ क्यों नहीं करते? अगर आपको लगता है कि आपके पास, आप, आपको यूज़ ही नहीं करना कुछ किसी का, आपको तो सिर्फ बात करनी है, बात करने के अलावा आपके पास कुछ नहीं है। ये मतलब एज अ पत्रकार मैं आज आप, आपसे बोल रहा हूँ कि आप बिल्कुल नाकामयाब आदमी हो जो आप इस तरह की रोज़ बात करते हो, रोज़ लोगों को कंफ्यूज करते हो, आप ज़िंदगी से खेल रहे हो दूसरों की, आप पे मुकदमा दर्ज होना चाहिए इस तरह से अगर आप बातें करोगे रोज़।
बिल्कुल, और दिल्ली की जनता शायद खुद ही अपना जो सेफ्टी है वो सारी खुद कर रही है। मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि मैं दिल्ली से रोज़ाना ट्रैवल करती हूँ, दिल्ली से नोएडा आती हूँ नौकरी करने के लिए, मुझे कहीं भी दिल्ली में कोई भी सख्ताई नहीं दिखाई देती, बिल्कुल भी नहीं। चारों तरफ लोग भीड़ दिखाई देती है, किसी के मुंह पे मास्क नहीं होता, ऐसी चीज़ें होती हैं।
वहाँ पर भी ये बोल देंगे कि पुलिस मेरे अंडर में नहीं है, वहाँ पर भी आपके पास आप, आप क्वेश्चन कर रहे हो, जवाब मैं देता हूँ आपका।
हम्म।
इनका ये बोल देंगे पुलिस हमारे कंट्रोल में नहीं है, वो तो सेंट्रल के कंट्रोल में है। आप क्वेश्चन ही गलत कर रही हो फिर इनसे। इनके पास कुछ नहीं है करने को, इनके पास नया सुबह आप Twitter खोलिए इनका ट्वीट मिल जाएगा, टीवी खोलिए आपको इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मिल जाएगी, बस इतना ही इनको आता है।
तो प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या दिल्ली की जनता बच जाएगी? दिल्ली की जनता को ऑक्सीजन मिल जाएगी, दिल्ली की जनता को वैक्सीन मिल जाएगी, दिल्ली की जनता को बेड मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा?
कुछ नहीं, कुछ नहीं मिलने वाला इस तरह से। आप इन लोगों की बातों में ना आए, भविष्य में सही सरकार चुने, सही लोगों को चुने, इस तरह के भ्रमित करने वाले लोगों को ना चुने। इस तरह किसी भी पार्टी में इस तरह के लोगों आप वोट दें किसी ऐसे आदमी को जो आपके, आपके क्षेत्र में काम करे, वो किसी भी पार्टी का हो, कम से कम वो क्षेत्र में काम तो करेगा। इस तरह के लोगों को भ्रमित करने का काम, इन लोगों को सत्ता में बैठाने का काम, इस तरह का काम ना करें। मैं जनता से अपील करता हूँ कि आप इस बारी सही से चुनें, इन लोगों को सही से चुनें। आपको फ्री बिजली, फ्री पानी, ये सब बोल के ना आपकी ज़िंदगी छीन ली है। आपका ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये का बिजली का बिल आता होगा, इससे ज़्यादा नहीं आता होगा जिन लोगों की इन्होंने माफ़ की है या सब्सिडी दी है। आज आपके हॉस्पिटल के बिल पाँच पाँच लाख, चार चार लाख रुपए के हैं। आप सोचिए कितने सालों का आपने बिल दे दिया तो भी ज़िंदगी नहीं बच पा रही।
तो भी जिंदगी नहीं बच
आप ये चार सौ रुपये के बिजली का बिल या पाँच सौ रुपये के बिजली के बिल के लिए अपनी ज़िंदगी ना करो। उनके बोलिए आप कि हमारा बिजली का बिल लीजिए मगर हमें अस्पताल दीजिए, हमारा, हमारा पानी का बिल दीजिए, हमारे को दवाइयाँ दीजिए। ये इनका काम था। आपका आप ही का पैसा आपसे टैक्स वसूल करके आप ही को, और दूसरे दिन केंद्र सरकार के पैसे चले, चले जाते हैं कि साहब हमारे पास तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है, क्योंकि वो तो हम लुटा चुके हैं, है ना। तो इस तरह की हरकतें करें, किसको चाहिए फ्री? किसी को नहीं। पहले इतनी सर, इतने साल से सरकारें चल रही हैं कि सबने फ्री दे के सरकारें चलाई हैं क्या? पर इनको नहीं, नया लोभ देना था, लोग इनके लोभ में आ गए। अब लोगों को समझ में आ रहा है कि भाई ये तो हमने गलत कर दिया, हमें क्या चीज़ फ्री चाहिए थी क्या नहीं। आप हेल्थ फ्री देते, समझ में आता, आप बिजली पानी की जगह हेल्थ फ्री में देते, हॉस्पिटल में सुविधाएं देते, ऑक्सीजन की कमी को महसूस ना होने देते, या होती भी तो आप उसको मैनेज करते, आसपास के अपने राज्यों से मैनेज करवाते। पर आप तो रोज़ ठीकरा फोड़ के अपना शांति से अपना एसी वाले कमरे में बैठ के बोलते हो, उसके बाद घर चले जाओ। कभी धूप में बैठ के देखिए साहब, वहाँ पर अस्पतालों के बाहर ऑक्सीजन के सिलेंडर लगा के लोग बाहर बैठे हैं। आपकी बातों पर विश्वास करें या व्यवस्थाओं के ऊपर बात करें या केंद्र सरकार के ऊपर बात करें, वो तो लोग कंफ्यूज हो गए कि बात किसके ऊपर करनी है मैं आज।
क्योंकि सिस्टम फेल नजर आ रहा है और लोग लाचार और बेबस नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनके सामने अब कुछ विकल्प दिखाई नहीं दे रहा है। हाथ खड़े कर दिए हैं दिल्ली सरकार ने। अब आपकी बारी है कि आप आवाज़ उठाइए और ऐसे लोगों को, लगातार हरीश जी कह रहे हैं, ऐसे लोगों को समझिए, सोचिए, तब जाकर वोट करिए। वोट करना आपका अधिकार है, लोगों को चुनना आपका अधिकार है, इसलिए इस अधिकार का इस्तेमाल करते वक्त एक बार ठहरिए और सोचिए। इसके साथ साथ लगातार News World India आपसे अपील कर रहा है, हाथों को धोइए, सैनिटाइज करिए, मुंह पर मास्क जरूर लगाइए, दो गज की दूरी का ध्यान रखिए, क्योंकि आपका ख्याल आपको ही रखना है। सिस्टम या सरकारें आपका ख्याल नहीं रखेगी। उदाहरण आपके सामने बहुत सारे हैं, चाहे चैनल्स देख लीजिए, चाहे सोशल मीडिया पर देख लीजिए, चाहे Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, हर जगह देख लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही, कल फिर लौटेंगे किसी खास मुद्दे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।